आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आइए क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है कि क्वेश्चन है in the following question some part of the sentence may have errors, find out which part of the sentence has an error and select it and select the appropriate option. If a sentence is free from error, select no error. दोस्तों सिंपली हमें एक सेंटेंस गिवन है जिसको चार पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है। उसको हमें ये बताना है इस स्टेटमेंट में कि ग्रामेटिकल एरर कहाँ पर है, और अगर कोई ग्रामेटिकल एरर नहीं है तो हम वहाँ पर नो एरर को चूज़ कर लेंगे। आइए ऑप्शन स्टेटमेंट पढ़ते हैं। To who did you speak last night. तो दोस्तों नो एरर भी है। तो दोस्तों अगर मैं आपसे बात करूं तो एरर तो इसमें है। अब जैसे मैं यहाँ बात करूं, लिखा हुआ है टू हु, टू हु. तो दोस्तों अगर बात करी जाए ये टू जो हु है ये रिप्लेस हो जाए, ये रिप्लेस होगा टू हुम से। मेरा मतलब है कि हु नहीं आएगा, हुम आएगा। ठीक है दोस्तों, हुम आएगा, क्योंकि जब भी क्वेश्चन पुटअप होता है, क्वेश्चन पुटअप होता है, हु का यूज होता है आपका जब क्वेश्चन में बात हो रही हो ही और शी की, जैसे who is she, who is he, तो हु का यूज तब होता है क्वेश्चन पुटअप करने के लिए जब ही और she given हो। और दोस्तों हुम जो होता है, हुम वो होता है यूज क्वेश्चन पुटअप करने के लिए जब बात हो रही हो आपकी हिम और हर की, हिम और हर की। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो आएगा यहाँ हुम आएगा, क्योंकि हुम यहाँ पर ग्रामेटिकली इसको ठीक कर रहा है। ठीक है, अब कहीं ये तो नहीं हो सकता है एग्जाम्पल के तौर पर लिया जाए कि I was talking with he, I was talking या I was speaking, speaking with he, तो दोस्तों ये तो ग्रामेटिकली रॉन्ग है और यही चीज़ ऊपर समझाई गई है। तो यहाँ अगर इसको ही की जगह यहाँ हिम आ जाएगा तो ये ग्रामेटिकली ठीक हो जाएगा कि I was speaking with him. तो ऐसी दोस्तों जहाँ एरर है वो एरर है आपके पार्ट वन में टू हु, यहाँ पे टू हुम आएगा। तो दोस्तों option A will be the right answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।